हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवोतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाई आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं बहुत ही उपयोगी जानकारी है। प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी योजना के तहत आप अपना नाम लिस्ट में किस प्रकार देख सकते हैं वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे कि किस प्रकार आप अपना नाम लिस्ट में देख सकते हैं, आपके गाँव का नाम, आपके जिले का नाम, क्या आपका नाम उस लिस्ट में है या नहीं, वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो वीडियो अंत तक पूरा देखना और जो भाई हमसे नई वीडियो जुड़ना चाहते हैं नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि मैं कोई भी नेक्स्ट डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी योजना के तहत प्रधानमंत्री ने किसानों के बारे में सोचते हुए कि लगातार किसान कर्ज में डूबते जा रहे हैं, इसलिए किसानों को हर साल कर्ज से उबारने के लिए एक योजना चलाई जिसका नाम है किसान सम्मान निधि योजना। इसके तहत हर साल किसानों को छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे तीन किस्तों में, यानी कि दो हज़ार रुपये चार महीने के अंदर दिए जाएंगे, तीन किस्तों में छः हज़ार रुपये हर साल दिए जाएंगे। इसके लिए किसानों को अपनी ज़मीन का पंजीकरण पटवारी द्वारा ऑनलाइन करवाना होगा। यानी कि अगर आपको किसान सम्मान निधि योजना का लाभ उठाना है तो आपके ज़मीन का पंजीकरण आपके गांव के जो पटवारी होता है, तहसील में बैठता है, उसके पास जाकर उसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। यानी कि पटवारी के पास अपने दस्तावेज लेके जा ज़मीन के, वो अपना आप आपकी ज़मीन को ऑनलाइन कर देगा। जिस किसान के पास ज़मीन दो एकड़ से कम है वही इसके लिए पात्र हैं, वही इसका लाभ उठा सकते हैं। जिन किसानों को इसका लाभ अभी तक नहीं मिला है उनके लिए मेरी एक गुजारिश है, अपने गांव के पटवारी के पास अपने ज़मीन के कागज़ लेके जाएं तो तब जाकर आपका पटवारी आपकी ज़मीन को ऑनलाइन कर देगा और आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा। इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए? इसके लिए आपका आधार कार्ड अपने बैंक से जुड़ा हुआ होना चाहिए, यानी कि आपके आधार कार्ड का बायोमेट्रिक अपडेट हुआ होना चाहिए जो कि ई मित्र से होता है। आपकी फिंगर स्कैन दोबारा से स्कैन होगी और आपकी आंख की रेटिना दोबारा ई मित्र से स्कैन होगी। उससे क्या होगा, आपका बायोमेट्रिक अपडेट हो जाएगा आधार कार्ड, और वो जुड़ा हुआ होना चाहिए आपके मोबाइल नंबर और बैंक कार्ड से। तब जाकर ये तीनों चीज़ जुड़ जाएंगी तो आपके अकाउंट में सीधे किसान सम्मान निधि योजना का पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो जिन किसानों ने अभी तक ये नहीं कराया है तो वो किसान जाकर तुरंत ई मित्र पर जाकर अपना बायोमेट्रिक अपडेट कराएं और अपने बैंक में जाकर आधार कार्ड को जुड़वाएं। अब आप किस प्रकार लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं हम आपको बताएंगे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत एक वेबसाइट अभी चालू की गई है जिसमें आप अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं कि आपको लाभ मिला है या नहीं मिला। उस वेबसाइट का नाम है P M Kisan dot G O V dot in. यानी जो आप वेबसाइट देख रहे हैं इस वेबसाइट को गूगल में ऐसे कैसे टाइप करें। जब आप इस गूगल में वेबसाइट को टाइप करेंगे तो आपके सामने जो ये ऑप्शन होगा ये आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद में साइड में एल जी डायरेक्टर के नाम से जो ऑप्शन आ रहा है आपको एल जी डायरेक्टर पर क्लिक करना है। जैसे आप एल जी डायरेक्टर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, रूरल या अर्बन। रूरल का मतलब ग्रामीण, अर्बन का मतलब शहरी। आप किस इलाके में रहते हो, अगर रूरल में रहते हो तो रूरल पर क्लिक करके जो गेट डाटा का ऑप्शन आ रहा है इस पर आप क्लिक कर देना। जैसे आप गेट डाटा पे ऑप्शन करोगे तो पूरे भारत के जो राज्यों के नाम आपके सामने होंगे, जो आपका राज्य है उसको सेलेक्ट कर देना और क्लिक उस पर जब क्लिक कर दोगे तो आपका जिले का नाम आ जाएगा और जब जिले का नाम क्लिक करोगे तो आपका गांव का नाम आ जाएगा। इस प्रकार आप गांव में अपना नाम देख सकते हो लिस्ट में। तो भाइयों छोटी सी विनती है कि आप इस प्रकार अपना नाम पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत चेक कर सकते हो। तो भाइयों हम आशा करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर किसान भाई तक ये वीडियो पहुंचे। इसलिए वीडियो को Facebook, WhatsApp and other social media सब जगह वीडियो को शेयर करें ताकि सभी भाइयों तक ये वीडियो पहुंचे और वो भी इस प्रकार लाभ उठा सके। अगर आप हमसे नई वीडियो जुड़ना चाहते हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि मैं कोई भी नेक्स्ट वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज इतना ही भाइयों, जय हिंद, जय भारत।